Hello students, how are you all? I hope you are fine. We are reading chapter 9th, A Walk Through the Fire. We have read the first page of this chapter already and today we are taking it further. तो आज हम इसे आगे बढ़ाने वाले हैं इस वीडियो के साथ में, और जितना हम पढ़े हैं उसे आगे देखने वाले हैं। तो बिना समय बर्बाद किए हुए लेट्स गो अहेड। तो आगे की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं इस चैप्टर में एक्चुअली है क्या। तो इसकी जो लास्ट लाइन थी वो रिमेनिंग थी, बाकी हमने पढ़ लिया था। ओके, तो अब देखते हैं क्या है इसके अंदर। Let's start. Those were the words he used, and you can imagine how incongruous the sound coming from a ragged barefoot Indian whose worldly possession seems to be tied in the usual mysterious bundle somewhere in his dhoti. कि वो जो शब्द थे, those were the words, वो वर्ड जो उसने यूज़ किए थे, जो इंग्लिश के वर्ड्स जो वो यूज़ कर रहा था, आप इमेजिन कर सकते हो, यू कैन इमेजिन कि वो कितने इनकॉन्ग्रस लग रहे थे, कितने असंगत थे, कितने बिना मेल के थे। मतलब कि वो किसी प्रकार से उस व्यक्ति से वो साउंड मैच ही नहीं हो रहे थे, क्योंकि वो एक धोती कुर्ता पहना हुआ अशिक्षित व्यक्ति लग रहा था, और जब वह इंग्लिश बोल रहा था तो वो अजीब सा फील हो रहा था वो साउंड उसके मुंह से। तो how incongruous the sound coming from, कि वो कितना इनकॉन्ग्रस साउंड था जो आ रहा था उस किससे, उस रैग्ड बेयरफुट इंडियन से, जो फटे पुराने कपड़े पहने हुए नंगे पैर भारतीय से। और ऐसा माना जाता है कि जिसकी वर्ल्डली पोजीशन है, जिसकी जो, अ, सांसारिक जो संपत्ति है, मानो कि कहीं पे बंधी हुई हो, यूजुअल मिस्टीरियस बंडल, किसी रहस्यमय बंडल के अंदर, कहीं पे धोती के अंदर, मतलब धोती के अंदर किसी जगह उसने अपनी जो सांसारिक संपत्ति है वो बांध रखी हो, जो उसके पास में पैसे होते हैं, जैसे हम वॉलेट में रखते हैं, लेकिन धोती पहनने वाला वॉलेट में कहाँ रखेगा, तो वो गांठ बांध कर धोती में ही कहीं रखता है वो। अब आगे देखिए, he went, he went on to tell me, और उसने मुझे बताना जारी रखा, that his assailants had been two Anglo Indian youths, कि उसके जो एसेलेंट्स है वो दो आंग्ल भारतीय युवा है। But he had not suffered too greatly, लेकिन वो बहुत बुरी तरह, उम, सफ़र नहीं हुआ है, बहुत बुरी तरह पीड़ित नहीं हुआ है एट देयर हैंड्स, उनकी तरफ से, बिकॉज ही हैड नॉन, क्योंकि वो जान गया था that he would be coming along shortly, कि वो जल्द ही उनके पास में आ रहा है, वुड स्टॉप, और रुकेगा। He had therefore covered his face with his hands, और इसी कारण से उसने कवर कर लिया था अपने चेहरे को, अपने चेहरे, चेहरे को उसने कवर कर लिया था विथ हिज हैंड्स, अपने हाथों से। प्रिटेंडेड टू बी अनकॉन्शियस, और उसने प्रिटेंड किया, बर्ताव किया बेहोश होने का, अनकॉन्शियस होने का। When I asked him why the two youths had beaten him up, कि क्यों वो दो जो युवा है उसने उसको बीट किया, क्यों उसकी पनिश किया, क्यों उसने उसको पीटा। He brushed my question aside, तो उसने मेरे क्वेश्चन को असाइड कर दिया, अलग कर दिया, दूर कर दिया, हटा दिया, मेरे क्वेश्चन का कोई जवाब नहीं दिया।
So I did not press the point और मैंने उस पॉइंट के ऊपर कोई प्रेस नहीं किया, मैंने कोई दबाव नहीं डाला उस बिंदु के ऊपर। अगर वो नहीं बताना चाहता इसका जवाब तो मैंने सोचा कि that's all right. I then asked him how he had known that I would come to his rescue. मैंने उससे पूछा कि कैसे तुम्हें पता चला, कैसे तुम नो हुए, कैसे तुम जाने। यस I asked him कि मैंने उससे पूछा how he had known कि उसे कैसे मालूम चला, कैसे वो जाना that I would come to his rescue कि मैं आने वाला हूँ उसके रेस्क्यू के लिए, उसके बचाव के लिए। But the only reply I got to this question, सिर्फ एकमात्र रिप्लाई जो मुझे इस क्वेश्चन का मिला वो ये था, उसने कहा some things are known to all, कि कुछ चीज़ें सभी को पता होती है साहेब, other to only a few, और कुछ को सिर्फ कुछ चीज़ें ही पता होती है, और वर्ड्स टू that effect, और शब्द जो कि प्रभाव डालें, जो किसी के ऊपर प्रभाव डालें। I was trying to work out, मैं प्रयास कर रहा था वर्कआउट करने का, काम करने का, एक चतुर्भाई चतुराई भरे तरीके से, टैक्टफुल वे से, ऑफ आस्किंग, मतलब चतुराई तरीके से मैं पूछने की कोशिश कर रहा था उससे, how he came by his excellent knowledge of English, कि वो किस प्रकार से इस एक्सलेंट, जो एक्सलेंट नॉलेज इंग्लिश की, वो उसे कैसे आई, वो कैसे इंग्लिश सीख पाया। When he stopped me in my truck by remarking, और उसने मुझे स्टॉप कर दिया मेरे ट्रैक में, मेरे रास्ते में मुझे रोक दिया ये बात कहते हुए, how the body is covered is of no importance, कि बॉडी कैसे कवर है ये इम्पोर्टेंट नहीं है, इसकी कोई इम्पोर्टेंस नहीं है, compared with how the mind behaves, इसकी तुलना में कि माइंड कैसे बिहेव करता है, माइंड कैसे बिहेव करता है इसकी तुलना में बॉडी कैसे कवर है ये इम्पोर्टेंट नहीं है, कैसे कपड़े पहने हुए हैं, किस प्रकार के कपड़े पहने हुए ये ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है इसकी तुलना में कि माइंड कैसे बिहेव करता है। किसने कहा ये? उस ऑथर ने, सॉरी एल्डरली इंडियन मैन ने। Most of this conversation was going on while I was giving him a lift in the truck, कि हमारा अधिकांश जो वार्तालाप था, कन्वर्सेशन था, वो चल रहा था कब, जब मैं उसे लिफ्ट दे रहा था ट्रक के अंदर। I had manage to get a straight answer out of him, और मैंने जैसे तैसे करके एक सीधा जवाब उससे ले लिया। When I asked him, जब मैंने उससे पूछा, where he was headed for, कि वो किस ओर अग्रसर है, किस ओर जा रहा है। As it as this turn out to be Firoz Guda, और ये टर्न आउट हुआ, उसके मुंह से जो जवाब निकल के सामने आया वो क्या है, फिरोज़ गुड्डा, कि वो किस ओर जा रहा है, फिरोज़ गुड्डा की ओर जा रहा है। Which was not far out of my way, और जो कि ज़्यादा दूर नहीं था किससे, मेरे रास्ते से। I had invited him to hop in and travel in comparative comfort at the expense of the British army, और मैंने उससे कहा, मैंने उसको इनवाइट कर दिया कि हॉप इन करो, आप ट्रक में चढ़ जाओ और ट्रैवल करो कंपेरेटिव कंफर्ट, इस आरामदायक इस आराम के अंदर, ठीक है ना, at the expense of British army, किसके खर्चे पर? ब्रिटिश आर्मी के खर्चे पे आओ तुम भी ट्रक में यात्रा करते हुए अपने गाँव चल चलो। We soon reached his destination, हम जल्दी उसके गंतव्य पे, उसके डेस्टिनेशन पे पहुँच गए। Whereupon he thanked me once again, वहाँ पर उसने मुझे एक बार फिर से धन्यवाद दिया, thank you कहा। Said that he would return my handkerchief after it had been clean, और उसने वहाँ आकर कहा कि वो रिटर्न कर देगा मेरा हैंकरचीफ कब, जब वो क्लीन हो जाएगा, साफ़ हो जाएगा, तो वो रुमाल वापस से लौटा देगा। नेक्स्ट टाइम we meet, कब? अगली बार जब हम मिलते हैं। I was about to ask him, मैं उससे पूछने ही वाला था, how he propose to arrange our next meeting, कि वो किस प्रकार से प्रस्ताव रखेंगे हमारे दूसरी मीटिंग की, दूसरी मुलाकात को वो कैसे अरेंज करेंगे, इसका कैसे प्रपोज करेंगे वो। When he didn't not even know who I was and which part of the huge sapper camp I was in, कि जब वो जानता ही नहीं है कि हु I was, कि मैं कौन हूँ, और which part of the huge sapper camp I was in, और इतने बड़े सैपर कैंप के किस हिस्से में मैं शामिल हूँ। But before I could begin yet faded into the night, इससे पहले कि मैं बिगिन कर पाता, शुरू कर पाता, वो नाइट के अंदर क्या हो गया, फेड अवे हो गया, गायब हो गया, चला गया। उससे ये क्वेश्चन कर पाता उससे पहले ही वो वहाँ से चला गया। Few a few weeks later, कुछ सप्ताह के बाद में, my posting came through to general headquarter at New Delhi, कि मेरी जो पोस्टिंग है वो हो गई, कहाँ हो गई, जनरल हेडक्वार्टर में हो गई, जो कि न्यू दिल्ली में है। न्यू दिल्ली मेरी पोस्टिंग आ चुकी थी, मेरा ट्रांसफ़र हो चुका था। The night before I was due to leave, मतलब वो रात, ठीक है ना, वो रात जिस दिन मुझे जाना था उसके एक दिन पहले की रात, coincided with the arrival of fresh supplies of Canadian canned beer at the camp. उस दिन क्या हुआ, एक अराइवल आया किसका, सप्लाई का, कैनेडियन बियर का, कैनेडियन कैन बियर की एक सप्लाई आई कहाँ पर, कैंप में। It also coincided with the visit to the camp of remarkable troop of Indians, और उसी दिन संयोग बस एक विजिट और हुआ किसका, कैंप के अंदर एक रिमार्केबल ट्रूप का, इंडियंस का। तो इंडियंस के ग्रुप का शानदार जो ग्रुप है भारतीयों का, वो आया करतब दिखाने वालों का, led by the led by a gentleman known as Professor Rao, और जिसको लीड किया जा रहा था एक जेंटलमैन के द्वारा जो जाने जाते हैं प्रोफेसर राव के नाम से। Were said to perform amazing feat of strength, और वो जाने जाते हैं परफॉर्म करने के लिए अमेजिंग फीस्ट, अमेजिंग मतलब लाजवाब जो करतब है ताकत के, वो दिखाने के लिए वो जाने जाते हैं। Entertainment at the camp was practically non existent, अगर एंटरटेनमेंट की बात की जाए, मनोरंजन की बात की जाए कैंप के अंदर, तो व्यवहारिक रूप से तो अस्तित्व में था ही नहीं उस समय, at that time. Therefore this show which had been led by the welfare officer was something not to be missed कि ये जो शो जो कि रखा गया था वेलफेयर ऑफिसर के द्वारा, ये ऐसा था जिसको मिस नहीं किया जा सकता था। क्यों? क्योंकि एंटरटेनमेंट वहाँ था ही नहीं। So after having celebrated well इस, इसीलिए अच्छी तरह से सेलिब्रेट करने के बाद में, अच्छी तरह से बियर पीने के बाद में but not all that wisely लेकिन हमने वाइजली भी नहीं पी मतलब इतनी भी नहीं पी कि हम कुछ होशो आवाज़ ही ना हो। We went along to watch it फिर हम इसको देखने के लिए चले गए, इस करतब को देखने के लिए चले गए। इन एक्चुअल फैक्ट अगर सही बताया जाए तो we went along with the intention of taking the mickey तो हम क्या करने गए, इस इरादे से गए कि हम उनका मजाक उड़ाएँगे, इस इरादे से हम उनका जो करतब है वो देखने के लिए गए। बट आफ्टर अ वाइल लेकिन कुछ देर बाद में ही like everyone else there we stayed to wonder तो बाकी की तरह हम भी वहाँ पे क्या हो गए वंडर में मतलब स्तब्ध होकर खड़े के खड़े रह गए, हम भी देखने लग गए कि जिस प्रकार से वो करतब दिखा रहे थे, हम भी क्या हो गए, स्तब्ध हो गए। It was truly amazing performance और ये वास्तव में एक अमेजिंग परफॉर्मेंस थी। When we arrived जब हम वहाँ पहुँचे the professor who look nothing like a strong man professor जो बिल्कुल भी स्ट्रॉन्ग मैन की तरह नहीं लग रहे थे had just called for twelve volunteers उसने बारह वॉलेंटियर्स बुलाए। कहाँ से? फ्रॉम फ्रॉम द ऑडियंस कहाँ से? ऑडियंस से। Whose task is whose task was to bend an iron bar around the neck और उसका ये टास्क था कि वो क्या करे? नेक के चारों तरफ उस आयरन बार को वो क्या करे? मोड़ दे। ये उसका काम था। The iron bar provided from the camp और जो आयरन बार थी, जो लोहे की छड़ थी, वो कैंप से ही प्रोवाइड की गई थी, जो लगभग ट्वेल्व फीट लॉन्ग थी, बारह फीट लंबी थी और जो प्रोफेसर थे हेल्ड इट हॉरिजेंटली और प्रोफेसर ने इसको हॉरिजेंटली क्षितिज अवस्था में आड़ी रखी, कहाँ पर? मिडल ऑफ इट अपने बिल्कुल मिडल में, अपने बिल्कुल गले के मिडल में प्रेस्ड अगेंस्ट हिज थ्रोट और अपने गले के बल पर उसको वो क्या करने लगे? घुमाने लगे। He then arrange the volunteer six on either side of him और छः छः वॉलेंटियर दोनों हिस्सों पे लगा दिए। On the professionals sorry on the professor signal और जैसे प्रोफेसर का सिग्नल मिला the volunteers began to push with all their might तो जो वॉलेंटियर्स है वो शुरू हो गए पुश करना अपनी पूरी ताकत से। The iron bar was bent into a U shape और जो आयरन बार है वो बेंट हो गए, मुड़ गई यू शेप के अंदर अराउंड his neck उसके नेक के चारों ओर। तो हमने देखा कि जो प्रोफेसर राव है, उन्होंने पहला जो करतब दिखाया वो क्या कर, क्या क्या उन्होंने कि एक बारह फीट लंबी रोड को उन्होंने यू आकृति के अंदर मोड़ दिया अपने गल, अपने थ्रोट के दम पर, अपने थ्रोट की ताकत से, अपने गले की ताकत से। तो बाकी जो बचा हुआ पार्ट है हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। Good bye, take care yourself.